नमस्ते बच्चों, कैसे हो आप सब? मैं हूँ आपकी Tina teacher. Wish you all a very happy Independence Day. आप सबको स्वतंत्रता दिवस की ढेर सारी शुभकामनाएं। Independence day को हिंदी में कहते हैं स्वतंत्रता दिवस। पता है बच्चों, हम हर साल स्वतंत्रता दिवस 15 अगस्त को ही क्यों मनाते हैं? आज मैं आपको एक कहानी सुनाने वाली हूँ और उस कहानी का नाम है मेरा भारत महान। तो चलिए कहानी सुनते हैं। ये है हमारा भारत देश। बहुत साल पहले हमारे देश को राजा चलाते थे। हमारे राजा उनके सुंदर सुंदर महलों में रहते थे। उनके पास ढेर सारा सोना था और वह अच्छे व सुंदर सुंदर सिल्क के कपड़े पहनते थे। उनके पास बहुत सारा अनाज था, जैसे कि गेहूं, चावल आदि। उनके पास बहुत सारे मसाले भी थे। लोग भारत में बहुत खुशी से हंसते खेलते रहते थे और बच्चे खूब खुशी से खेलते। भारत से बहुत दूर एक देश था जिसका नाम इंग्लैंड था। वहां के लोगों को हम ब्रिटिशर्स के नाम से जानते थे। उन्होंने भारत के बारे में खूब सुना था। वह भारत बड़ी-बड़ी जहाजों से आए थे। उन्होंने देखा कि भारत बड़ा ही खूबसूरत देश है। उन्होंने हमारे राजाओं के साथ बड़ी दोस्ती दिखाई, लेकिन बाद में ब्रिटिशों ने हमारे राजाओं के साथ लड़ाई की और उस लड़ाई में रानी लक्ष्मीबाई, टीपू सुल्तान आदि भी शामिल थे। उनके साथ लड़ते लड़ते वह शहीद हो गए और ब्रिटिशों ने भारत पे राज्य करने लगे। उसके बाद आए हमारे स्वतंत्र सेना जैसे कि महात्मा गांधी, जवाहरलाल नेहरू, बाल गंगाधर तिलक, सुभाष चंद्र बोस आदि। उन्होंने बोला, भारत ये भारतीयों का देश है। सबने मिलके अंग्रेजों को भारत छोड़ने के लिए कहा। सारे भारतीय गांधी जी के साथ थे। ब्रिटिशों ने गांधी जी को और बाकी नेताओं को जेल में बंद कर दिया था, लेकिन उन्होंने अपनी लड़ाई जारी रखी। गांधी जी का साथ ज्यादा से ज्यादा भारतीय देने लगे। आखिर में ब्रिटिशर्स को इंडिया छोड़ना पड़ा और अपने जहाजों में निकल गए और उन्होंने भारत छोड़ा 15 अगस्त 1947 में, 15 अगस्त 1947। और भारत हमारा हो गया और हम आजाद हो गए। हम 15 अगस्त को हमारे स्वतंत्र सेनाओं की याद करते हैं व झंडा वंदन करते हैं। भारत के प्रधानमंत्री दिल्ली के मशहूर लाल किले पे झंडा वंदन करते हैं तथा हमारे सिपाही 21 तोपों की सलामी देते हैं। इस दिन विद्यालयों में हम झंडा वंदन करते हैं और प्रभात फेरियां भी लेते हैं। प्रभात फेरियां मतलब मार्च पास्टिंग। और हमारा राष्ट्रगान गाते हैं, नेशनल एंथम। हमारा राष्ट्रगान रविंद्रनाथ टैगोर ने लिखा है और उस दिन को पब्लिक हॉलिडे भी होता है, जैसे कि विद्यालय, महाविद्यालय, कार्यालय और दफ्तरों की छुट्टी होती है। ये दिन हम एक होने का एहसास दिलाती है। हमारे तिरंगे में तीन रंग होते हैं, केसरी, सफेद, हरा और बीच में होता है अशोक का चक्र। इस तरह हम हमारा स्वतंत्रता दिवस हर साल 15 अगस्त को मनाते हैं। जय हिंद।